देशभर में रविवार को दशहरा बेहद सादगी से मनाया गया क्योंकि कोविड उन्नीस के चलते इस साल पहले की तरह धूमधाम नहीं देखी गई। हर साल दशहरा उत्सव के दौरान आयोजित होने वाले कार्यक्रमों में भारी भीड़ जुटती थी। इस बार दशहरा मैदान पर सिर्फ इक्कीस फीट लंबे रावण का दहन हुआ एवं तिलक नगर और विजयनगर पर नौ फीट के रावण का दहन हुआ। हर बार की तरह इस बार लंका भी नहीं बनाई गई थी। बावजूद इसके लोगों का उत्साह हर बार की तरह ही रहा। रावण दहन के बाद घरों को लौटती भीड़ के कारण सड़क पर ट्रैफिक जाम की स्थिति भी बनी। अन्नपूर्णा थाना मार्ग पर वाहन पार्किंग की व्यवस्था की गई थी। पुलिसकर्मी वाहन चालकों को नियंत्रित करने की कोशिश करते रहे। सरकार की ओर से जारी दिशा निर्देशों के तहत बड़ी संख्या में भीड़ जुटाने मेला आयोजित करने की अनुमति नहीं दी गई थी। पहले के मुकाबले बेहद कम स्थानों पर पुतला दहन की अनुमति दी गई थी। वहीं इस बार शहर में कहीं-कहीं पर ही पुतला जलाया गया। कोविड के चलते जनता भी कम नजर दिखाई दे रही थी। इंदौर ब्यूरो के साथ दीपक सिंह और अभिजीत सिंह की रिपोर्ट।
तिलक नगर का रावण दहन बहुत अच्छे से समय पे दहन हो गया है और उसमें सोशल डिस्टेंसिंग का पालन और जो उन्होंने नॉर्म्स दिए थे सौ डेढ़ सौ दो सौ लोग जो आने थे उतने ही लोग आए। लोगों ने काफ़ी सहयोग किया और काफ़ी अच्छे से कार्यक्रम संपन्न हुआ।
और सर पिछली वर्ष की तरह इस वर्ष भी लोगों में उत्साह दिखा या कम उत्साह था लोगों में?
लोगों में उत्साह था, लेकिन सुरक्षा की भावना इसके कारण लोग कम आए और उन्होंने बड़ा इसको समय के समय को देखते हुए बड़ा साथ दिया प्रशासन का और बड़ा अच्छे से कार्यक्रम संपन्न हुआ।
और सर क्या क्या गाइडलाइंस का पालन किया गया सर? क्या क्या गाइडलाइंस का पालन किया गया सर इधर?
सभी जो गाइडलाइन है उनका पालन हुआ है। इतने बड़े मैदान में सौ डेढ़ सौ लोग आए, जबकि तीन चार सौ लोग भी आ सकते थे, लेकिन लोगों ने बड़ा पालन किया।
सर जनता को क्या संदेश देना चाहते हैं
सब इसी तरीके से अगर इसका पालन करें, सोशल डिस्टेंसिंग का और मास्क लगा के चलें, तो इस बीमारी से बचेंगे और सबको अपने घर परिवार को सुरक्षित रख सकेंगे।
आपने?
कोरोना के कारण इस साल कम भीड़ रही और सोशल डिस्टेंस का पूरा पालन किया गया। ग्राउंड के अंदर जितने भी गए उनको सभी को पूरा डिसिप्लिन के साथ में भेजा गया। नगर सुरक्षा समिति थाना तिलक नगर।
अच्छा, और पिछली तरह की पिछली साल की तरह लोगों में उत्साह दिखा कि कम उत्साह था इस बार?
पिछले साल की तरह उत्सव इस साल कुछ भी नहीं था। हजार एक लोग थे इस साल, जो दस हजार की पब्लिक रहती है, इस साल हजार लोगों के करीब रही तिलक नगर।
अच्छा, और आपको किसी प्रकार की कठिनाइयों का सामना करना पड़ा हो इस साल कोविड को लेकर?
किसी को कोई कठिनाई का सामना इस बार नहीं करना पड़ा। यातायात भी पूरे टाइम चालू रखा गया और किसी को कोई तकलीफ नहीं है।
अच्छा, अपना नाम बता दीजिए।
राजेश जैन, नगर सुरक्षा समिति थाना तिलक नगर सहयोग।
ये तिलक नगर में रावण दहन का कार्यक्रम किया गया था। यहाँ की सुरक्षा समिति और जो रावण दहन समिति थी, इनके द्वारा जो प्रशासन के द्वारा गाइडलाइन जारी की गई थी, पूरी गाइडलाइन के तहत इन्होंने कार्यक्रम की आयोजित किया गया है और जो समय निर्धारित किया गया था उस समय के अनुसार ही पूरा कार्यक्रम संपन्न हुआ है।
और सर ये किस प्रकार की गाइडलाइंस का पालन किया गया?
इसमें जैसे अभी मूलतः कोरोना महामारी को लेकर जो शासन के द्वारा गाइडलाइन जारी की गई थी, जैसे सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करना है, मास्क लगाना है, दो, दो गज की दूरी बनाए रखना है, इन सभी गाइडलाइन का पालन किया गया है।
तो सर लोगों के क्या संदेश देना चाहते हैं आप इस पर्व पर?
आ, मैं अभी यही संदेश देना चाहूँगा कि जो वर्तमान में कोरोना महामारी चल रही है, इसमें जितना ज़्यादा पब्लिक दूरी बनाई जा सके वो अच्छा रहेगा।
हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा channel S W twenty four news. हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें।